Friends, अभी फैशन में बहुत ही ज़्यादा बोट नेक ब्लाउज़ है। तो बोट नेक ब्लाउज़ में जब बोट नेक ब्लाउज़ बनता है तो आमतौर पे कस्टमरों का डिमांड रहता है कि हम ऊपर का जो पोर्शन है उसको नेट से बनाएं या फिर ट्रांसपेरेंट मटेरियल से बनाएं, जिससे कि ब्लाउज़ का लुक बेहतरीन आ सके, अच्छा आ सके। लेकिन जब नेट कपड़े में पाइपिंग लगाने की बात आती है तो हम ये सोचते हैं कि इसमें पाइपिंग अच्छे से बन पाएगा या नहीं बन पाएगा। तो मैं आज आप लोगों को अपने वीडियो में बताऊंगा कि नेट कपड़े से और नेट ही के फैब्रिक से पाइपिंग हमें कैसे बनाना है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गणेश देवांगन और मेरे YouTube channel Rani tailor and designer में आप लोगों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे कि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। फ्रेंड्स, आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को देखते तो ज़रूर है, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो आप लोगों से विशेष रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स, वैसे भी क्या होता है कि नेट मटेरियल में जब हम पाइपिंग बनाते हैं तो गले में फैलाव आ जाता है। कई बार क्या होता है, पाइपिंग जो है हमारी मुड़ जाती है। तो उसमें कुछ टिप्स देना चाहूँगा मैं आज अपने इस वीडियो में, तो आप मेरी इस वीडियो को पूरा देखिए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। तो चलिए दोस्तों, अब वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने गला काट के रखा हुआ है नेट कपड़े में, इसमें बोट नेक है और मैंने इसमें एक इंच का उरेब पट्टी भी नेट का ही काट के रखा हुआ है। पहले फ्रेंड्स हमें क्या करना है, जिससे कि हमारा ये गला फैले ना, क्योंकि हम डायरेक्ट इसमें पाइपिंग लाएंगे तो हमारा गला जो है अच्छे से नहीं बनेगा, गला फैल जाएगा और प्लस जो पाइपिंग है वो भी बिल्कुल फिनिशिंग से नहीं बनेगी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, तो सबसे पहले हमें इसके कॉर्नर में यानी कि यहाँ पर से पाव इंच छोड़ के एक सिलाई मार लेना है। आप ध्यान से देखेंगे, ये, ये देखिए ऐसा हमें बिल्कुल हल्के हाथों से ही सिलाई चलाना है, इसमें खिंचाव बिल्कुल भी नहीं रखना है। देखिए मैंने कहाँ पर सिलाई लगाया है, आप वैसे ही सिलाई लगाइए। उसके बाद हम डायरेक्ट इसमें पाइपिंग लगाते हैं। और पाइपिंग के लिए फ्रेंड्स इस बात का ध्यान रखना है, क्योंकि ये नेट का कपड़ा है तो हमको इसमें ज़्यादा खिंचाव नहीं देना है, इस बात का भी विशेष ध्यान रखेंगे आप। मैं इसमें Gol piping बना रहा हूँ। कभी भी अगर आप नेट का कपड़े से पाइपिंग बनाते हैं तो इसमें Gol piping बनाइए, डोरी पाइपिंग मत बनाइए, क्योंकि डोरी पाइपिंग बनाएंगे तो इसके अंदर से डोरी दिखेगा। हमें ज़्यादा खिंचाव नहीं देना है।
अब देखेंगे हमें इसको, ये जो जोड़ है इसको इसके अंदर लेना है और इसको फ्रेंड्स यहाँ पर इसको एक फोल्ड कर लेना है। उसी के बाद ही हम इसमें ऐसा डबल फोल्ड करके इसमें पाइपिंग लगाएंगे। एक बात का ध्यान रखेंगे कि अंदर का जो कपड़ा है इसके अंदर की ओर रहना चाहिए, बाहर की ओर नहीं निकलना चाहिए, इसका विशेष ध्यान रखेंगे। तो चलिए अब हम इसमें पलटी करके इसको बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स कितना बेहतरीन इसका पाइपिंग बना हुआ है, बिल्कुल एक शेप में बना हुआ है। और अंदर के साइड भी आप देखिए कि इसमें बिल्कुल भी कपड़ा इसका छूटा हुआ नहीं हुआ है। अगर आप बिगिनिंग स्टेज में है तो हो सकता है कि अंदर कपड़ा छूट जाए, तो आप उसको फिर से अंदर डाल के सिल सकते हैं। और देखिए इसका गला भी बिल्कुल इक्वल बना हुआ है, कहीं से भी इसमें खिंचाव या फिर फैलाव नहीं आया है। अगर आप बोट नेक बनाते हैं तो आप इसी तरीके से पाइपिंग लगाइए, आपके गले की फिटिंग बहुत ही बेहतरीन आएगी। तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में बताइए, साथ ही साथ मेरे इस वीडियो को शेयर करें। Thank you for watching. जय हिंद।